तो हमारा दूसरा क्वेश्चन ये है कि क्या हमें Sovereign Gold Bond लेना चाहिए फिजिकल गोल्ड की जगह पर? तो इसका जवाब है हाँ। इसके पीछे कुछ कारण हैं, उन्हें हम समझते हैं। पहली पहली बात तो आपको किसी भी फिजिकल गोल्ड को रखने की टेंशन नहीं लेनी है। दूसरी, आपके पास इसको जब आप ख़रीदते हैं तो किसी तरीके का कोई मेकिंग चार्जेस या और जो चार्जेस आप गोल्ड जब ख़रीदते हैं उसमें लगते हैं वो आपको नहीं देने होते हैं। तीसरा, जब आप सेल करने जाते हैं तो उस समय जो मार्केट की वैल्यू होगी उसके हिसाब से आपको मैच्योरिटी मिल जाती है। लेकिन अगर आप फिजिकल गोल्ड को वहीं पर अगर किसी को सेल करने जाएंगे तो उसमें बट्टा काट लेते हैं या फिर आपकी जो मेकिंग चार्जेस या और भी चार्जेस होते हैं, मैं <laughs> उसको डिटेल में मुझे नहीं पता है, लेकिन चार्जेस उसमें और भी कटते हैं। तो ये तीन जो टेंशन है वो आपको Sovereign Gold Bond अगर आप लेते हैं तो उसमें नहीं होंगी, लेकिन अगर फिजिकल गोल्ड लेते हैं तो उसमें होनी होनी है।